नटवर्ड लाल दोस्तों यहें नाम ही काफी है जी हाँ नटवर्ड लाल का नाम ठगी का परियावाची शब्द और मुहावरा बन गया है सतर असी और नाबे की दशकों में एक के बाद एक कई ठगी गई घटनाओं को अंजाम देकर नटवर्ड लाल भारत का कुख्या ठग बन गया कानून की नजर में नटवर्ड की गतिविद्या भले ही अपराध हो लेकिन वहें इसे एक समाज सेवा मानता था अपने जीवनकाल में करोड़ो रुपे ठगने वाले नटवर्ड का कहना था कि वहें लोगों से जूट बोल कर पैसे मांगता है और लोग उसे देते हैं इसमें क्या उसका क्या कुसूर है यही नटवर्ड का दावा था कि अगर सरकार इजादत दे तो वहें ठगी के माध्यम से भारत का विदेशी कर्ज उतार सकता है हम आपको बदाएंगे कि नटवर्ड लाल के बारे में जो अपनी गटबूधी की वज़ी से के दशकों तक भारत का मौस्ट वांटेड मैन बना रहा खबर के अनुसार उनका जनम सीवान जीले के जीरा देग गाउं से दो किलोमीटर की दूरी पर इसीद गाउं बंगरा में हुआ था अब नटवर्ड लाल यहां दंत कताओं में याद किया जाता है नटवर्ड लाल ने तीन बार ताज महल, दो बार लाल किला और एक बार रास्ट पती धवन को बेश दिया यही नहीं एक बार तो उसने भारत के संसत भवन को भी बेश दिया था नटवर्ड लाल उसके बावन गया नामों में से एक था कहा जब है कि नटवरलाल ने धीरू भाई, अमबानी, टाटा और बिल्ला घटना के उदोगपती के अलावा सरकारी अधिकारियों से भी ठगी की थी दोस्तों, मौस्ट वांडीर अप्रादियों की लिस्ट में शुमान नटवरलाल की खलाक, आट राज्यों में सो से अधिक मामले दर्श थे वह अपने जीवन काल में नो बार गिराफतार हुआ, लेकिन परती एक बार किसी ना किसी तरह पुलिस की चंगुल से भाग निकला अन्ति बार जब वह पुलिस की पकड़ से भागा तब उसकी आईउ चुरासी साल की थी 24 जून 1996 को उसने कानपूर जेल से एम्स अस्पतार लाय जा रहा था नए दिली रेल्वे स्टेशन पर पुलिस ट्रीम को चक्मा देकर वह भाग निकला इस घड़ना के वाद उसे फिर कभी नहीं देखा जा सका नटवरलाल ने मरने का नाटक कर भी लोगों से ठगी की थी वर्ष 2009 में नटवरलाल के वकील ने उनके खिलाफ दायर सो मामलों को हटाने की याजिका दायर की थी उसने दलील की कि 25 जोलाई 2009 को नटवरलाल मर चुका है लेकिन नटवरलाल की भाई का दावा है कि उसकी मौत करीब 13 साल पहले वर्ष 1996 में हो गई थी नटवरलाल की जिवन से परिरेत होकर बॉलिवुड में एक फिल्म बनी मिस्टर नटवरलाल इस फिल्म में मुख्य भूमिका में थे अमीताब बच्चन अभी हाल ही में राज़ा नटवरलाल नामक एक फिल्म बनी है जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है इम्रान हास्मी ने बिहार में उसके गाउं के लोगों की मांगती कि यहां नटवरलाल के नाम 21 वारत की सापना की जाए यहां लोग माते हैं कि नटवरलाल एक भला आदमी था और लोगों की मदद करता था नटवरलाल से परभावित होकर कई लोग उसके शागित्र बने लेकिन कोई भी उसके सरीखा नहीं हुआ दोस्तों और दिक जानकारी के लिए चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें और बेल आइकन भी जरूर दबाएं धन्यवाद